आचार्य श्री नमोस्तु। सुरेश जैन कर्नाटक से शंका कर रहे हैं कि अभी वर्तमान समय में कलश की स्थापना की जाती है तो क्या महाव्रतियों की ही की जाए या छुल्लक छुल्लिका ग्यारह प्रतिमाधारी है उनकी भी कलश स्थापना की जा सकती है? कृपया शंका समाधान करें। नमोस्तु गुरुदेव।
चातुर्मास में वर्षा योग में कलश स्थापना आदि की जो विधियां हैं, देखिए पहली बात तो कलश स्थापना साधु लोग करते नहीं हैं, ये समाज करती है, ठीक है ना। चाहे वो छुल्लक का हो, छुल्लिका का हो, एलक का हो, आरिका का हो, माता जी का, आचार्य का, उपाध्याय का, साधु का, किसी का भी हो, मुनिराज लोग, ये सब त्यागी व्रती लोग अपना स्थापना तो भक्ति पूर्वक करते हैं, अपनी भक्तियाँ पढ़ते हैं और चारों दिशाओं का दिग्बंधन करके वह क्या करते हैं, स्थापना करते हैं। महाराज लोग जंगल में थे, साधु लोग जंगल में थे, तो कहाँ कलश मिलते थे? कलश स्थापना थोड़ी होती है। वो तो श्रावक अपनी व्यवस्था बनाने के लिए मांगलिक रूप में, क्योंकि मंगल है, कलश क्या है, अ-, अष्ट मंगल द्रव्य में एक मंगल का रूप माना गया है, इसलिए मंगल को मानते हुए एक श्रावक उसे स्थापना का एक प्रतीक स्वरूप जो है उसे स्थापित करते हैं। तो श्रावक समाज जो है, चाहे वो छुल्ला छुल्लिका का करे, आपको पता है वर्षा योग सिर्फ छुल्ला छुल्लिका और माता जी नहीं, श्रावक भी करते आए हैं। राम जो वनवास में थे वो भी करते थे चतुर्मास, और ये पांच पांडव थे वन में वो भी चतुर्मास करते थे, तो श्रावक भी करते थे। तो कलश स्थापना करना जरूरी नहीं है, वो तो समाज की अपनी व्यवस्था है। जो जो भी वर्षा योग करे अपना प्रतीक स्वरूप कलश आदि स्थापना कर सके, करना चाहे तो कर सकता है, इसमें कहीं कोई बाधा की बात नहीं है।
आचार्य श्री नमोस्तु। स्मिता जैन महाराष्ट्र से शंका कर रही हैं कि वीर शासन जयंती गुरु पूर्णिमा के दिन ही मनाना चाहिए या श्रावण कृष्णा प्रतिपदा के दिन मनाना चाहिए? कृपया शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
गुरु पूर्णिमा और वीर शासन जयंती, पूर्णिमा के दिन तो गुरु पूर्णिमा होती है और श्रावण कृष्णा प्रतिपदा को जो है हमारे भगवान महावीर स्वामी की दिव्य ध्वनि खीरी थी और उसी दिव्य ध्वनि से वीर शासन जयंती मनी। देखिए गुरु पूर्णिमा जब इंद्रभूति का भगवान महावीर से मिलन हुआ तो गुरु पूर्णिमा जब पूर्णिमा का जो समय था वो अंतिम पहर में उनका उनसे मिलन हुआ।
अंतिम पहर में मिलन हुआ, देखना हुआ, प्रभु की छवि को देखा और ये सब कुछ देखते समझते समय उनको वैराग उत्पन्न हुआ, मिथ्यात भाव को छोड़ा और सम्यक्त को प्रकट हुए, दीक्षित हुए, केशलोंच आदि किए। ये सब उनका कार्य हो गया। और जैसे ही पूर्णिमा का पहर समाप्त हुआ और श्रावण कृष्णा प्रतिपदा का जो प्रथम पहर है, उनका महावीर स्वामी का दिव्य ध्वनि होना प्रारंभ हो गया। तो तभी से वीर शासन जयंती भगवान की दिव्य ध्वनि प्रातःकाल खिरी और भगवान का सात तत्व और छह द्रव्य, नौ पदार्थ, पंच अस्तिकाय आदि विभिन्न तत्वों का व्याख्यान प्रारंभ हो गया और तभी से ही जय जयकार हुई इस युग की प्रथम दिव्य ध्वनि की। तो ठीक है ना, तो ये समझना कि पूर्णिमा में तो जो है इंद्रभूति जो ब्राह्मण थे उनका मिलन हुआ था, गुरु का दर्शन हुआ था, किनका? महावीर स्वामी का। और श्रावण कृष्णा प्रतिपदा के दिन ही वीर शासन जयंती मनाते हैं, क्योंकि उस दिन दिव्य ध्वनि खिरी थी।
नमोस्तु आचार्य श्री। आचार्यों ने आत्मा को अमूर्तिक कहा है और द्रव्य को मूर्तिक कहा है, तो क्या अमूर्तिक के साथ मूर्तिक का बंध हो सकता है, जबकि अमूर्तिक के साथ मूर्तिक का निषेध भी किया है आचार्यों ने? तो ये जो आत्मा है इसके साथ कर्मों का संबंध कैसे होता है? कृपया शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
शंकाएं किसी की भी हो सकती हैं, आप लोग भी भेजते हैं और भेजना चाहिए, जो भी मन में हो डरना नहीं चाहिए। और नीचे नंबर लिखा है उसमें आप शंकाएं भेजे करें। ये वाली जो शंका है ये ब्रह्मचारी सुरेंद्र जी की स्वयं की शंका लग रही है मुझे और उन्हीं की शंका है लगभग। तो अमूर्तिक का मूर्तिक के साथ कैसे बंध? आत्मा अमूर्तिक है और कर्म जो है मूर्तिक है, मतलब रूपी है, तो कैसे बंध? देखिए, सर्वथा आत्मा अमूर्तिक नहीं है संसार अवस्था में, कथनचित वो भी मूर्तिकपन है, वो भी अपने स्वभाव से च्युत होती है, तभी मूर्त कर्म जो है बंध को प्राप्त होते हैं। अनादि से आत्मा यदि अमूर्त रहेगी तो फिर कर्म का क्या बंध होगा? हो ही नहीं सकता है। सिद्ध अवस्था ही अमूर्तिक अवस्था को प्रकट होती है। संसार अवस्था में आत्मा कथनचित मूर्तिक है। और आचार्य नेमीचंद स्वामी ने द्रव्य संग्रह में बताया भी है कि व्यवहारः मुक्ति बंधादो, व्यवहारा मुक्ति बंधादो, वर्ण रस पंचगंधा दो फासा अट्ठड़िच्चया जीवे नो संति अमुत्ति तदो व्यवहारा मुक्ति बंधादो।
ये जो वर्ण है, रस है, गंध है, स्पर्श से रहित जो आत्मा है वो अमूर्तिक आत्मा है। ये आत्मा में नहीं होती, जीव में नहीं होते। और व्यवहार मूर्ति बंधा दो और व्यवहार से बंधा दो, बंध आदि को प्राप्त आत्मा है, इसलिए मूर्तिक कहलाती है। तो आपको समझ में आ गया ना कि ये बंध से प्राप्त होने के कारण जो है आत्मा को मूर्तिक कहा गया है। तो कथनचित कहीं ना कहीं ये मूर्तिपन भी आत्मा में पाया जाता है, सर्वथा की बात नहीं है। अब देखिए केवली भगवान है, चार कर्म नष्ट हो गए हैं, अभी चार अघातीय कर्म बचे हुए हैं, तो संसार में क्यों टिके हुए हैं, क्यों रुके हुए हैं? क्योंकि चार अघातीय कर्म से अभी बंधे हुए हैं, अभी भी उनका पूर्ण अमूर्तिक स्वभाव जो है प्रकट नहीं हुआ है। जब प्रकट होगा, कर्म का अभाव होकर के सिद्ध शिला में जाके विराजमान हो जाएंगे, सिद्धों के दरबार में पहुंच जाएंगे, ठीक है ना। तो हम भी स्वभाव से च्युत होते हैं। दो ही द्रव्य ऐसी हैं जो स्वभाव और विभाव रूप हो जाती हैं, बाकी समस्त चार द्रव्य जो हैं सदा स्वभाव रूप ही हुआ करती हैं।
सभी को सादर जय जिनेंद्र। पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से आप सभी की शंकाओं का नित्य समाधान आगम के अनुसार किया जा रहा है और ये इसका प्रसारण aadinath TV channel के माध्यम से हो रहा है। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार की कोई भी शंका है तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर बेझिझक भेज सकते हैं और आपकी शंका का समाधान पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से aadinath TV channel के माध्यम से किया जाएगा। तो आप हमें अपनी शंकाएं भेजें और पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से अपना समाधान पाएं और अपनी शंका का समाधान करें। जय जिनेंद्र।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।